Electromagnetic induction नाम से कुछ समझ में आ रहा है, कुछ मैग्नेटिक से कुछ है और कुछ इलेक्ट्रिक का कल लफड़ा है, ठीक है, बस हो गया। और इंडक्शन का मतलब होता है दूर दूर, मतलब बिना मैग्नेट छुए सामने वाले को मैग्नेटाइज कर दे। तो अभी तक आपने इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में बात की है, आपने पढ़ा है कि कोई चार्ज होता है वो अपने चारों ओर एक फील्ड क्रिएट करता है, उस फील्ड का नाम क्या होता है? होता है इलेक्ट्रिक फील्ड। उस इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर कोई दूसरा अगर चार्ज पार्टिकल जाएगा तो उस पर फोर्स एक्ट करेगा, ठीक, ये आपने पढ़ा। फिर इसके बाद बताया गया भाई मैग्नेटिक फील्ड होता है, मैग्नेटिक फील्ड किस वजह से होता है? मेन मैग्नेटिक फील्ड का ओरिजिन कौन है? चार्ज, चार्ज, करंट, ठीक है। तो क्वेश्चन ये उठा कि जब करंट की वजह से मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट हो सकता है तो क्या मैग्नेट इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं क्रिएट कर सकता? नहीं समझे। क्वेश्चन ये है कि जब करंट मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करती है तो चूंकि हम जानते हैं नेचर में एक कंसेप्ट होता है, अगर ए से बी बनेगा तो बी से ए बनेगा, ये अंडरस्टूड है। अगर ए बी दे रहा है तो बी ए देगा, ये कहानी है। तो क्वेश्चन ये उठा कि जब इलेक्ट्रिक, ए, सॉरी, हाँ, इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से या करंट की वजह से मैग्नेटिक फील्ड होता है तो मैग्नेटिक फील्ड की वजह से भी करंट होना चाहिए, ठीक। इस पर काम, काम शुरू हुआ। एक और नेचर, नेचर में कई प्रॉपर्टीज हैं जिनको कि हम अध्ययन करते हैं। पहली एक नेचर का एक प्रॉपर्टी ये है कि नेचर मिनिमम एनर्जी रखने की कोशिश करता है। वो चाहता है कोई सिस्टम की एनर्जी कैसी हो, मिनिमम हो, क्योंकि मिनिमम एनर्जी वाला सिस्टम कैसा होता है, स्टेबल। और सबसे अच्छी चीज़ वो इनर्शिया चाहता है, कोई जैसा था वैसा रहना चाहता है। अगर उसमें मैग्नेटिक फील्ड पहले से है तो उसको चाहता है तो वहाँ बना रहे, अगर नहीं है तो चाहता है वो ना बने, ठीक है। उसके लिए कुछ एक्सपेरिमेंट किए गए, ज़रा समझने की कोशिश कीजिए। अब मान लिया कहीं पर कोई करंट फ्लो हो रही है ऐसी, ये करंट डायरेक्शन है, अगर करंट ऐसे फ्लो होती है तो ये मैग्नेटिक फील्ड होता है। कंसेप्ट क्लियर है ना आपका? मैग्नेट थोड़ा थोड़ा बहुत नॉर्थ पोल साउथ पोल वगैरह क्लियर है ना? ये करंट है तो ये मैग्नेटिक फील्ड है, ये मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन है, मतलब इधर कौन सा पोल जा रहा है, पीछे कौन है, साउथ पोल। अब यहाँ पर कुछ मैग्नेटिक फील्ड बना हुआ है, पहले से बना हुआ है, तो नेचर क्या चाहता है? नेचर चाहता है कि क्या चाहता है कि वो फील्ड बना रहे। अब आपने क्या किया, उस तरफ से एक नॉर्थ पोल उल्टा लगा दिया, तो सामने वाले नॉर्थ पोल को क्या कर रहे हो आप, कम करने की कोशिश कर रहे हो ना। तो नेचर क्या करेगा, उसे उतना मेंटेन रखना चाहता है, तो उतना मेंटेन कब रख सकता है वो, भाई ये मैग, ये करंट फ्लो हो रही है, ये मैग्नेटिक फील्ड है, जो भी उसकी इंटेंसिटी हो, जो भी उसकी वैल्यू हो, हम नहीं जानते, जो भी वैल्यू हो, मैं मान लेता हूँ दस टेस्ला है, ठीक, वो ज़्यादा हमने बता दिया, अरे तो क्या हुआ, बताना ही तो है। और इधर से आपने दो टेस्ला लगा दिया, तो ये इसको 10 टेस्ला करने के लिए क्या करेगा, इसकी वैल्यू बढ़ाने की कोशिश करेगा, ब-, अपनी वैल्यू बढ़ाएगा ना। आप इस 10 को कम कर रहे हो तो वैल्यू बढ़ाएगा ना। तो अगर आप उल्टा 2 लगाओगे तो ये कैसे बढ़ाएगा, 12 कर देगा इधर, जिसे नेट कितना रहे, 10 रहे। तो अब उसका मैग्नेट बढ़ाने का तरीका क्या होता है कि या तो अपनी जेब से मैग्नेट निकाले और दिखा दे, ए, देखा इतना बड़ा मैग्नेट है, इस नज़दीक ना जाना, गोली मार दूंगा। उसके बाद ऐसा कुछ है नहीं, तो उसके पास कौन रहता है, इलेक्ट्रॉन रहते हैं ना। तो अपने इलेक्ट्रॉनों को कह देता भैया ऐसा है कि आपकी फ्लो की वजह से 10 टेस्ला मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट हो रहा है, सामने से एक भाई साहब आ रहे हैं तो 2 टेस्ला मैग्नेटिक फील्ड उल्टा लगा रहे हैं, आप कृपया उनको डिफेंड करो, आप वैल्यू 12 कर दो। तो इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, वो अपनी स्पीड बढ़ा देते हैं, या तो स्पीड बढ़ा देते हैं या कुछ इलेक्ट्रॉन संख्या बढ़ जा, बढ़ा जाते, बढ़ा देते हैं। भाई किसी भी कॉइल में या तो एक इलेक्ट्रॉन 10 चक्कर लगाए या 10 इलेक्ट्रॉन एक चक्कर लगाएं, करंट तो सेम फ्लो होगी। तो ये नेचर का कंसेप्ट होता है, ठीक है। कहीं पर मान लिया मैग्नेटिक फील्ड नहीं है, कहीं पर मैग्नेटिक फील्ड नहीं है, और आपने इधर से एक मैग्नेट लेकर के आप आए और यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट कर दिया, तो ये क्या करेगा, उसको अपोज करेगा। अपोज करने का तरीका क्या होता है कि ये उसकी उल्टी डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करेगा। और मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करने के लिए इसके पास एलिमेंट कौन है, इलेक्ट्रॉन। वो अपने इलेक्ट्रॉनों को ऐसा आदेश करेगा कि इधर से नॉर्थ पोल आ रहा है और आप में मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करा, इसको अपोज करो। तो आप नॉर्थ को अपोज कौन करेगा, नॉर्थ। नॉर्थ को अपोज साउथ करेगा, ये कब से करेगा, नॉर्थ को अपोज नॉर्थ करेगा। तो ये ऐसे करंट फ्लो कराएगा कि इसमें नॉर्थ फ्लो होना शुरू हो जाए, ठीक है, यानी नॉर्थ पोल वहाँ पर क्रिएट हो जाए। तो ये नेचर का कंसेप्ट है। अब इस नेचर के कंसेप्ट को एक्सपेरिमेंट करके नहीं देखा गया, ऐसा सोचा गया कि नेचर में इनर्शिया का रूल कहता है, ठीक है। इसके लिए हमारे फैराडे साहब ने बहुत सारा एक्सपेरिमेंट किया, लेकिन उनको कोई सफलता, ऐसा कहा जाता है, कोई सफलता नहीं मिली। वो एक वो, वो चाहते थे कि जहाँ पर करंट होती है वहाँ मैग्नेटिक फील्ड होता है, तो क्या, तो <clears throat> जहाँ मैग्नेटिक फील्ड होता है वहाँ क्या करंट होती है, इस एक्सपेरिमेंट को करते रहे। ऐसा कहा जाता है कि वो अपना कॉयल ऐसे बनाए थे और उसमें लगाए थे गैल्वेनोमीटर, ठीक है, एक गैल्वेनोमीटर लगाए थे। अब इसमें कोई करंट फ्लो हो रही है क्या, तो इसमें कोई डिफ्लेक्शन था नहीं, और उसमें एक मैग्नेट रखे थे अपना, सुबह आकर रख देते होंगे और काम करते रहते होंगे। दसियों साल एक्सपेरिमेंट किया, कोई भी सफलता उनको नहीं मिली, ऐसा कहा जाता है। एक दिन गुस्सा होकर के मैग्नेट को फेंक दिया, फेंक दिया तो मैग्नेट इस कॉइल के अंदर से निकल गया। जैसे अंदर से निकला वैसे ही उस गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन हो गया, तो वहीं से उनको रूल मिल गया कुछ गड़बड़ है, ठीक है। <clears throat> उनके दो स्टूडेंट थे, एक न्यूमैन साहब थे तो उनके दो स्टूडेंट थे, एक न्यूमैन साहब थे, एक लेंस साहब थे। उन्होंने उनके काम को, तो मेन नियम उन्होंने ही बनाए थे, न्यूमैन साहब और लेंस साहब। लेकिन चूंकि जो उनके हेड ऑफ द उस एक्सपेरिमेंट वाले थे वो थे मिस्टर फैराडे, तो नियम किसके नाम से जाने गए? फैराडे के नाम से जाने गए। तो उसके पहले के फैराडे साहब आए, उसके पहले कुछ इसका बैकग्राउंड म्यूजिक बजा दी जाए। सबसे पहले आता है मैग्नेटिक फ्लक्स। सबसे पहले आता है मैग्नेटिक फ्लक्स। मैग्नेटिक फ्लक्स, चुंबकीय क्या फ्लक्स को क्या कहते हैं? अच्छा, Hindi में फ्लक्स ही कहते हैं, चुंबकीय फ्लक्स। देखिए नाम से लग रहा है आपने इलेक्ट्रिक फ्लक्स पढ़ा है ना, क्या पढ़ा आपने? किसी भी सरफेस से जो इलेक्ट्रिक लाइंस निकलती हैं वो इलेक्ट्रिक फ्लक्स होती हैं। जैसे हमने कहा था किसी का मुंह ऐसे खुलाओ और झाड़ू घुसेड़ दो उसके मुंह के अंदर, कौन सी? फूल वाली नहीं, सींक वाली जो तार वाली होती है, घुसेड़ दो तो उसके मुंह में थोड़ी सी <clears throat> वो झाड़ू, झाड़ू फ्लक्स हो जाएगा, हैं, और वो मुंह खोले रहे और झाड़ू ऐसे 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 बाहर भीतर करो उसके मुंह के, तो क्या होगा? कभी सींकें बढ़ेगी, कभी सींकें कम होंगी, यानी कि this is the change of झाड़ू फ्लक्स। ये यहाँ भी करना है। तो किसी भी सरफेस को अगर आप मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं, ये एक सरफेस है, अगर आपने इसमें मैग्नेटिक फील्ड में रखा तो इससे मैग्नेटिक लाइंस गुजरेंगी ना ऐसे, ठीक है। तो एक्चुअली में कितनी मैग्नेटिक लाइंस इसमें गुजरती हैं, वो जो मेजरमेंट है उसको हम क्या कहते हैं? मैग्नेटिक फ्लक्स। वो मेजरमेंट, और मेजरमेंट कैसे किया जाता है वो बात की बात है। तो किसी भी <clears throat> surface के नॉर्मली, अगर किसी भी मैग्नेटिक फील्ड के नॉर्मली कोई सरफेस रखा जाता है तो उस सरफेस से कितनी मैग्नेटिक लाइंस गुजरती हैं उसका मेजरमेंट क्या बताता है? मैग्नेटिक फ्लक्स। लिखिए कहानी जरा, the magnetic flux, the magnetic flux through any surface, through any surface placed in a magnetic field, magnetic flux through any surface placed in a magnetic field is the total number of magnetic lines, is the total number of magnetic lines of forces, magnetic lines of force, force ना लिखे, lines लिख दिया ना आपने, magnetic lines of force passing through, passing through या crossing through this surface normally, crossing through this surface normally and given by, given by, देखिए ये मैग्नेटिक फील्ड है B और ये इसका एरिया है A और ये नॉर्मली रखा हुआ है, तो ये होगा फाई। चूंकि फाई आपने इलेक्ट्रिक के लिए भी यूज़ किया था तो हम यहाँ पर लिखेंगे phi B is equal to B into A. मैं डॉट नहीं लगा रहा हूँ जानबूझ करके क्योंकि नॉर्मली हमने लिखा है ना। अच्छा, नॉर्मली का मतलब एंगल कहाँ से कहाँ लिया जाता है, एंगल किसके किसके बीच लेना है, सुने ध्यान से।
ये सरफेस का normal, normal vector, area vector कैसा होता है? एरिया वेक्टर किसी सरफेस के परपेंडिकुलर होता है, और ये मैग्नेटिक फील्ड इसके नॉर्मली है। अब थीटा कितना होगा? क्योंकि ध्यान रखिएगा थीटा हमेशा किसी भी सरफेस के नॉर-, एरिया वेक्टर जो कि नॉर्मल होता है उससे जो मैग्नेटिक फील्ड बनाता है वहाँ से लिया जाता है, ठीक है। तो ये phi is equal to B into A होता है। इसका यूनिट जो होता है, यूनिट बी का यूनिट क्या होता है? टेस्ला। ए का यूनिट क्या होता है? मीटर स्क्वायर। तो इसका यूनिट होता है टेस्ला मीटर स्क्वायर, या इसका वेबर होता है, वेबर। तो अक्सर मैग्नेटिक फील्ड के लिए देखिए मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू क्या निकलेगी? फाइव बी अपान ए निकलेगी। तो मैग्नेटिक फील्ड की यूनिट अक्सर वेबर पर मीटर स्क्वायर लिखी जाती है। भाई इसका वेबर हो गया और ए को अपान में ले आओ तो मीटर स्क्वायर हो जाएगा। तो मैग्नेटिक फील्ड की अक्सर आपको वेबर पर मीटर स्क्वायर लिखी है। अब अगर ये सरफेस मान लेते हैं, अगर इस सरफेस का जो एरिया वेक्टर है मैग्नेटिक फील्ड के साथ थीटा एंगल बनाए, भाई मान लिया सरफेस ऐसा कुछ टेढ़ा मेढ़ा रखा हुआ है, ठीक है, ये सरफेस का एरिया वेक्टर है, एरिया वेक्टर है और ये मैग्नेटिक फील्ड है। तो एक नोट करके लिखिएगा, if magnetic field, if magnetic field is making angle theta with area vector, <clears throat> if magnetic field is making angle theta with area vector, area vector, then the magnetic flux is given by, if the magnetic field is making angle theta with area vector, चुंबकीय क्षेत्र एरिया वेक्टर बोले तो क्षेत्रफल अवयव जो भी होता है उसके साथ थीटा कोण बनाए, then given by phi B is equal to B A cos theta, B A cos theta, या वेक्टर में क्या लिखेंगे, बी डॉट ए। तो ये मैग्नेटिक फ्लक्स का कंसेप्ट है, ठीक है। अब देखिए एक मिनट, Electromagnetic Induction क्या होता है, जरा सावधान। पहले क्यों एक्सपेरिमेंट क्या किया गया, एक्सपेरिमेंट किया गया, एक कॉइल ली गई, ये कॉइल लिया, किसने लिया था, फैराडे साहब ने, नाम फैराडे का ही आएगा। उसमें एक गैल्वेनोमीटर लगाया गया और एक मैग्नेट यहाँ पर ला करके रख दिया गया, मैग्नेट का नॉर्थ पोल, और उसकी वेलोसिटी कितनी है, जीरो। तो गैल्वेनोमीटर में कोई रिफ्लेक्शन नहीं हो रहा था, नहीं हो रहा था बोले तो नहीं हो रहा था, ठीक है, पहला केस। दूसरा केस से दिया गया कि ये कॉइल ली गई, ये गैल्वेनोमीटर लगाया गया और इस प्रकार से मैग्नेट के नॉर्थ पोल को इसकी ओर लाया गया वी वेलोसिटी से। जैसे नॉर्थ पोल आ रहा था इसमें, तो हो क्या रहा था, गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन हो गया। अब क्यों हुआ वो बात की बात है, ऐसा हो गया बस ये देखा गया, ठीक है। इसके बाद क्या किया गया, यहां पर इसको ला के रख दिया गया और उसकी वेलोसिटी क्या कर दी गई, जीरो। स्पीड से लाया गया, जब स्पीड से ला रहे थे तो गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन हो गया। हम करंट यहाँ शो नहीं कर रहे हैं अभी फिलहाल, अभी बाद में शो करेंगे, ठीक है। इसके बाद हमने इसको रख दिया। इसके बाद हमने क्या किया, देखा गैल्वेनोमीटर का डिफ्लेक्शन क्या हो गया, जीरो, फिर जीरो हो गया। फिर हमने एकदम से इसको दूर किया वी वेलोसिटी से उल्टी डायरेक्शन में, देखा गैल्वेनोमीटर के डिफ्लेक्शन डायरेक्शन चेंज हो गई, ठीक। इसके बाद हम मैग्नेट को रख दिए और कॉइल को तेजी से लाए तो गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन आ गया। पहले एक तो मैग्नेट को लेके आए थे, अभी किसको लेके आ रहे हैं, कॉइल को, और कॉइल को ला करके रख दिया, डिफ्लेक्शन जीरो, ठीक। फिर कॉइल को दूर ले गए, डिफ्लेक्शन डायरेक्शन चेंज हो गई। तो यानी हम क्या देख रहे हैं, क्यों देख रहे हैं, बात की बात है कि जब मैग्नेट या कॉइल या दोनों के बीच में एक रिलेटिव मोशन हो रहा था तब उस कॉइल में एक डिफ्लेक्शन, गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन हो रहा था, यानी कॉइल में करंट फ्लो हो रही थी। लेकिन जब कॉइल या मैग्नेट या दोनों स्टेशनरी थे तब कोई भी डिफ्लेक्शन नहीं हो रहा था। लफड़ा क्या हो रहा था जरा समझिएगा। <clears throat> जो लफड़ा इसमें हो ये रहा था, देखिए <clears throat> ये कॉइल थी, ऐसे बना दो, एक ही जगह कॉइल बना दो, ये कॉइल थी और ये था गैल्वेनोमीटर, ठीक है। जब यहां पर हमने मैग्नेट को रखा होगा, रखा होगा तो यहां से थोड़ा दूर रखिएगा, मैग्नेट को रखा होगा, ये नॉर्थ पोल या साउथ पोल, तो यहां से कुछ मैग्नेटिक लाइंस यहां से गुजरी होंगी, तो इससे कुछ पास हो रही होंगी ना, एक दो लाइंस, कितनी लाइंस पास हो रही हैं, एक को थोड़ी सी ये वही वाली, ठीक है। जब इसको नज़दीक हम लाए, ठीक है, तो हमने क्या देखा, ये कॉइल है, ये गैल्वेनोमीटर है, जब इसको नज़दीक लेकर के आए वी वेलोसिटी से, ऐसे नज़दीक ला रहे थे, तो सिंपल सी बात है ये मैग्नेटिक लाइंस इससे ज़्यादा पास हो रही होंगी ना, यानी क्या चेंज हो गया, मैग्नेटिक फ्लक्स बढ़ गया, ठीक है। जब इसको दूर ले गए, ले जा रहे होंगे तो ये फ्लक्स कम हो रहा था, नज़दीक ला रहे तो, तो हमने क्या देखा कि जब मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होता है तो अब क्या होता है वो बात की बात है अभी, तो इसमें अपने आप एक ईएमएफ क्रिएट हो जाता है, अपने आप एक ईएमएफ क्रिएट हो जाता है। तो ये जो फिनोमिना है इसी को कहा जाता है Electromagnetic induction. मैग्नेट की वजह से एक इलेक्ट्रिक फील्ड क्रिएट हो जाना, एक इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स क्रिएट हो जाना, ठीक है। तो पहले तो डेफिनेशन लिखिए, Electromagnetic induction.
डेफिनेशन लिखिए, electromagnetic induction. The phenomenon, the phenomenon of production of induced EMF, लिखा है, the phenomenon of production of induced EMF and hence induced current, induced EMF and hence induced current due to change of magnetic flux, due to change of magnetic flux, due to change, क्या छूट गया भाई, the phenomenon of production of induced EMF and hence induced current. एक सेकेंड, ईएमएफ होने का मतलब ये नहीं है कि करंट फ्लो होगी, बात समझ में आई कुछ? ईएमएफ होने का मतलब ये नहीं है कि करंट फ्लो होगी। अजीब नहीं लगा? लगा ना अजीब? आपको याद होगा जब हम बैटरी को जोड़ रहे थे तो बैटरी एक ईएमएफ इंड्यूस कर रही थी, इंड्यूस नहीं कर रही थी, ईएमएफ प्रोड्यूस कर रही थी, ठीक है। लेकिन जब हम स्विच को ऑफ कर रहे थे तो एमीटर, उसमें एमीटर में कोई भी करंट नहीं जा रही थी, करंट जीरो थी, लेकिन ईएमएफ था। अगर मैं करंट फ्लो करने के लिए क्या करूँगा, सभी इलेक्ट्रॉन एक तरफ चले जाओ, सभी इलेक्ट्रॉन इधर चले जाओ, वो नहीं था आधे मैं अंग्रेजों के ज़माने का जेलर हूँ, आधे पुलिस वाले इधर जाओ, आधे इधर जाओ, आधे मेरे पीछे आओ, तो देखा कोई पीछे आ ही नहीं रहा था, कोई पिक्चर एक आई थी। तो, तो जब इलेक्ट्रॉन आधे इधर चले गए, आधे सबको एक डायरेक्शन दे दी हमने, तो ईएमएफ क्रिएट हो गया। अगर इलेक्ट्रॉन को इधर मूव करा दिया और पॉजिटिव चार्ज को इधर मूव करा दिया तो क्या क्रिएट हो गया, ईएमएफ क्रिएट हो गया। लेकिन जब तक पूरा सर्किट कंप्लीट नहीं होगा तब तक उनका पूरा पाथ रोटेशन कंप्लीट नहीं होगा, अगर रोटेशन कंप्लीट नहीं होगा तो करंट नहीं होगी। तो इंड्यूस्ड ईएमएफ होने का मतलब करंट होगा जरूरी नहीं है जब तक कि सर्किट आप, भाई अगर आपने कॉइल बनाई, मान लिया ये कॉइल है और यहाँ पर आप ब्रेक कर दीजिए, ठीक है, तो ये जैसे ही फ्लक्स पास करोगे ये इसको अपोज करेगा। अपोज करने के लिए क्या करेगा, अपने इलेक्ट्रॉनों को क्या करेगा कि करंट फ्लो कराओ। तो करंट फ्लो कराने के लिए इलेक्ट्रॉन चल देंगे लेके तलवार, अ, चल। जब यहाँ पहुँचेंगे तब यहाँ आगे नहीं बढ़ पाएँगे, यहाँ पुल टूटा हुआ है, ठीक है। जब ये तो करंट इसमें फ्लो नहीं होगी। तो ईएमएफ होने का मतलब अगर सर्किट कंप्लीट है तो करंट फ्लो होगी। तो क्या लिखा, EMF and hence the induced current due to change of magnetic flux linked with the closed circuit is called electromagnetic induction. <clears throat> भाई ईएमएफ क्यों प्रोड्यूस हुआ है? Due to magnet, due to change of magnetic flux linked with the close circuit is called electromagnetic induction, is called electromagnetic induction. Close circuit बताया है तो करंट अपने आप फ्लो होगी जाकर के, इज कॉल्ड Electromagnetic Induction. अब देखिए ये तो देखा गया करंट फ्लो हो रही है, ठीक है। अब करंट कैसे फ्लो हो रही है इसके बारे में बात करते हैं, सुनिए ध्यान से, सावधान। कॉइल वही बनाते हैं अपनी सस्ती वाली, क्योंकि ये कॉइल या तो सिंगल बनाओ, ठीक है, वो वाली जो अपनी घर में रहती है ये कॉइल, ये हम कॉइल ऐसे लिए और यहाँ लगाया गैल्वेनोमीटर। गैल्वेनोमीटर क्यों लगाया? एमीटर लगा दें इसमें। गैल्वेनोमीटर क्यों लगाया शुक्ला जी? एमीटर लगा दो।
गैल्वेनोमीटर सभी तरह के करंट्स
सभी तरीके के करंट को ना, सब्जी आए कि सब तरीके की सब्जी बेच रहा है, सभी तरीके के करंट क्या होता है बताएँ?
डायरेक्शन
एमीटर डायरेक्शन नहीं बताता है, डायरेक्शन से हमसे क्या मतलब है?
मतलब बहुत छोटे करंट को
क्योंकि ये करंट को सेंस भी करता है, यानी हल्की भी करंट होगी तो गैल्वेनोमीटर सेंस कर लेगा। हमको ये नहीं दिखाना है कि अमाउंट ऑफ करंट कितनी है, हमको ये दिखाना करंट है कि नहीं है, ठीक है, अमाउंट ऑफ करंट, ठीक है। जैसे कुछ लोग कान होते बड़े सेंसिटिव होते हैं, जरा आपको बतला रहे हैं, क्या बतला रही, तो उनके कान में गैल्वेनोमीटर लगा होता है, साउंड वाला, रिकॉर्डर वाला, ठीक है। और कुछ लोग सुनते ही नहीं, जब कोई बताएगा कि वो जब देखो पार्टी में गई रहे तो बता रही रहेंगे, अच्छा यह बता रहे नहीं, हम तो सुने नहीं, तो ये वो मीटर होता है। सुनिए ध्यान से, जब हम यहाँ पर जरा ध्यान समझिएगा, जब हम यहाँ पर मैग्नेट का नॉर्थ पोल नज़दीक लेके आ रहे थे, मैग्नेट को हटा दीजिए, क्या इसमें करंट फ्लो हो रही है? क्या मैग्नेटिक फील्ड है? नहीं है, नहीं है ना अभी। मैग्नेट को नज़दीक लेके आए तो मैग्नेटिक लाइंस इससे गुजरेंगी, ठीक है, गुजरेंगी ना। ये क्या इसको अपोज नहीं करेगा? क्योंकि नेचर का नियम क्या होता है, जो भी है उसको अपोज करना, ठीक है। अगर खूब टीचर पढ़ा रहा सीरियस होकर के, यार पता है यार खपड़ी खाए रहा थे, नींद आवे लागत है, और वो पूरे टाइम तफड़ी करता रहे, <laughs> क्या, क्या ये क्या करते हैं, केवल पढ़ाते नहीं, दोनों मजबूरी, इसलिए आधा आधा करना पड़ता है, ठीक है। समझ में आई बात नहीं आई? आइए इधर, इसमें नज़दीक कौन लेके आ रहे हो? नॉर्थ। तो ये कॉइल क्या करेगी, यहाँ पर करंट कैसी फ्लो कराएगी कि सामने कौन क्रिएट हो जाए, नॉर्थ क्रिएट हो जाए। नॉर्थ क्रिएट होने के लिए करंट कैसे फ्लो होनी चाहिए? Clockwise, anti clockwise, clockwise, anti clockwise. ये है कौन सा वाइज? क्लॉकवाइज। कौन सा पोल दिख रहा है? साउथ। ये कौन सा वाइज है? कौन सा पोल दिख रहा है? नॉर्थ। एंटी क्लॉक बोले तो ऐसे, तो ऐसे बोले तो ऐसे बाहर निकलेगी ना करंट, करंट ऐसे फ्लो होगी ना, नहीं समझे भाई। ये वाली कॉइल है आपकी, ऐसे बनाई है तो ऐसे करंट फ्लो कराओगे ना, तो जरा ऐसे करंट कराओ, ये ऐसे बाहर निकलेगी ना, तो करंट ऐसे फ्लो होने लगते हैं। इसको दिखा दो हर जगह जहाँ दिखाना हो आपको, ठीक है। तो यहाँ नॉर्थ पोल क्रिएट हो गया, नॉर्थ नदी का रहा था ना, ध्यान से इधर देखिएगा। अब क्या किया हमने, नॉर्थ को दूर ले जा रहे थे। देखो नॉर्थ, पहले कॉइल बनाइए। अभी एक्सपेरिमेंट किए गए, इस, इससे बेस पर क्या ये कॉइल थी, अच्छा ये करंट ऐसे फ्लो हो रही है ना, तो ऐसे करंट ऐसे जा रही है ना, ऐसे, तो ये डिफ्लेक्शन ऐसे हो रहा है। अब क्या हुआ, ये गैल्वेनोमीटर है और ये न-, नज़दीक कौन रखा हुआ था, नॉर्थ पोल। अब नॉर्थ पोल दूर जा रहा है, कॉइल उसको अपोज कैसे करेगी, उसको अट्रैक्ट करके, उसको अट्रैक्ट करके। यहाँ से कौन सा पोल स्टार्ट बन जाएगा, साउथ पोल। साउथ पोल जैसे बनाया है वैसे करंट फ्लो करा दो। अगर आपको करंट दिक्कत हो रही हो तो जैसे आपने ये कॉइल बनाई है, अगर जैसे आपने नॉर्थ बनाया है वैसे करंट फ्लो करा दो, ऐसे बनाया है साउथ तो ऐसे करंट फ्लो करा दीजिए, ये करंट फ्लो होना शुरू हो गई, ठीक है। तो गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन ऐसे हो गया। क्या देख रहे हैं आप कि जब कॉइल और मैग्नेट के बीच में जब नॉर्थ पोल को नज़दीक ला रहे थे इसको अपोज कर रहा है, और दूर ले जा रहे हैं तो अट्रैक्ट कर रहा है। ऐसा घर में भी होता है, बुआ आ गई, दो दिन तीन दिन चार दिन पाँच दिन, अब कुड़कुड़ मचा हुआ है, कब जाई है कब जाई है। नॉर्थ पोल आ गया ना नज़दीक, अब जब जाने लगी तब बेकार जा रही रहो, हम सोचते हैं कल बर्थडे रहा लड़की को आके गुलगुला गुलगुला करवा देती हूँ, अब उल्टा हो गया, अब वो कम रहा है, कहीं जा थोड़े रही नहीं, हम तो धवन रोड जा रही रहे, अब वहीं आ रही लौट के, नहीं कह रही हम कहीं जा रही हैं। ऐसा होता ही नहीं होता है, तो ये हर जगह होता है, ये जितना भी फिजिक्स में होता है वो आपकी लाइफ में भी होता है। तो इसको कहते हैं, तो फैराडे ने नियम बना दिया। फैराडे ने कहा देखो भैया, अब लिखिए Faraday's law, Faraday's law, ये एक्सपेरिमेंट आपको केवल पढ़ने हैं अपने अपनी जानकारी के लिए भाई साहब, अपनी जानकारी के लिए पढ़ने हैं आपको, ठीक है। ये केवल आप, उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया, इसको देख करके फैराडे ने नियम दिया, Faraday's law, Faraday's law, laws. तो देखिए Faraday given two laws, Faraday given two laws, यानी ऑन द एक्सपेरिमेंटल डेमोन्स्ट्रेशन जो किया उन्होंने उस पर दिया two laws about electromagnetic induction, about electromagnetic induction.
Electromagnetic induction. First law लिखिए, फर्स्ट लॉ। देखो पहला लॉ उन्होंने क्या बताया, सावधान, नहीं सावधान नहीं बताया उन्होंने, उन्होंने कहा सावधानी सुनिए। देखिए जब इसको हम नज़दीक ला रहे थे तो क्या हो रहा था, मैग्नेटिक लाइंस इससे पास हो रही थी ना। जब नज़दीक लाओगे तो लाइंस ज़्यादा पास होंगी या कम पास होंगी, ठीक है, और बार बार नज़दीक दूर लाओगे तो फ्लक्स चेंज होगा, तो जितना ज़्यादा फ्लक्स चेंज होगा उतना ज़्यादा अपोजिशन होना पड़ेगा, उतना ज़्यादा उसमें ईएमएफ। तो उन्होंने कहा किसी भी कॉइल से जो ईएमएफ प्रोड्यूस होता है वो rate of change of magnetic flux के इक्वल होता है। जितना ज़्यादा मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा उतना ज़्यादा उसमें ईएमएफ इंड्यूस होगा। तो लिखिए फर्स्ट लॉ, और फर्स्ट लॉ का एक एथेंटिक लॉ नंबर है, फर्स्ट लॉ बोले तो फर्स्ट लॉ, ये नहीं कि फर्स्ट को सेकंड, सेकंड को फर्स्ट बना दो, ठीक है। वैसे कुछ नियम होते हैं ना कि आप फर्स्ट लिख दो, कुछ थ्योरम होती है, एग्जाम होते हैं, एग्जाम वन एग्जाम टू, तो उसमें आप एग्जाम कोई भी लिख सकते हैं, लेकिन यहाँ पर फर्स्ट लॉ का एक स्टैंडर्ड नंबरिंग है। फर्स्ट लॉ लिखिए, when the magnetic flux, when the magnetic flux through a circuit is changing, when the magnetic flux through a circuit is changing, circuit is changing and induced EMF is set up, and induced EMF, induced EMF is set up, shut up ना लिख देना, set up है, हाँ, set up in the circuit, induced EMF is set up in the circuit. Induce क्यों कहा? क्योंकि ये जो, जो कुछ हो रहा है वो इसके बिना टच किए हुए हो रहा है, केवल फील्ड के कंसेप्ट से हो रहा है, तो वहां पर इंडक्शन होता है, ठीक है। Induced EMF is set up whose magnitude is, whose magnitude is, magnitude is equal to the, equal to the negative rate of change of magnetic flux. इसका मैग्नीट्यूड मैग्नेटिक फ्लक्स के नेगेटिव दर के बराबर होता है, negative rate of change of magnetic flux. समझ में आ गया? This law is also known as Neumann's law, N E U M A double N, Neumann's इनके स्टूडेंट थे, अब चाहे एसोसिएट कहिए स्टूडेंट के जो भी कहिए। This law is known as Neumann's law, given by, given by क्या कहा उन्होंने? उन्होंने कहा जो इंड्यूस्ड ईएमएफ है ना वो के किसके इक्वल है, minus rate of change of magnetic flux. Minus क्यों बताया उन्होंने? अपोजिशन की वजह से, कि जब हम फ्लक्स को बढ़ाना चाहते हैं तो सामने वाला उसको घटाना चाहता है, और घटाना चाहते हैं तो बढ़ाना चाहता है, ठीक है। जब पढ़ाई का मौका होता है तब पढ़ते नहीं है, और जब शादी वादी होती लड़का लड़का आते हैं, बोले अगर अब हमको मौका मिला होता तो पहले अटेम्प्ट में आईएएस आईपीएस और चारों हमको मिल जाते एक ही साथ। गवर्नमेंट कहती तुम इतने इंटेलिजेंट हो, तुम आईएएस भी बनोगे और आईपीएस भी बनोगे, वर्दी पहन के आईएएस।
कब, कब मौका, जब मौका मिल जाता है, जब ये फ्लक्स खत्म हो जाता है, और जब तक फ्लक्स चेंज कर रहे हैं, मम्मी जुटी हैं पापा जुटे हैं, तब तक उसको अपोज कर रहे हैं। ऐसा होता ही नहीं होता है? हाँ, वो यहाँ भी होता है। तो E is equal to minus delta phi B upon delta T. हाँ, ई एम, इस ई एम एफ को स्मॉल ई किया, आप कैपिटल ई लिख दो। अब दो ई एम एफ थे ना, तो इसके, इसको इस छोटा लिख दिया। अब सबका नाम प्रखर रख देंगे तो कंफ्यूज हो जाएगा। नहीं, स्टैंडर्ड स्मॉल ई यूज़ किया गया है, ठीक है। अच्छा, अगर नंबर ऑफ टर्न्स ज़्यादा होंगे तो फ्लक्स ज़्यादा पास होगा, सिंपल सी बात है। तो आप लिखेंगे if there are N number of turns, if there are N number of turns, N number of turns, then E is equal to होता है minus N delta phi B upon delta T. ये नियम बोर्ड एग्जामिनेशन के दामाद हैं, किसी पार्टी में पहले दामाद को फ़ोन किया जाता है, हैं, कुंवर जी आना जरूर, तो ये कुंवर जी हर जगह जो है धमक पड़ते हैं, हैं। एक लड़का था, स्कूल में पढ़ाया गया था, टीचर ने कहा सू माने अच्छा, कू माने बुरा। ससुराल में कहा कुंवर जी, कुंवर जी गुस्सा हो गए, <laughs> बोले खाना नहीं खाएँगे। वाइफ ने कहा क्यों? बोले कू बता रहे हैं, कुंवर गंदा लड़का। बोले तो? बोले सू माने अच्छा होता। तब कहा गया सुअर जी खाना खाइए, तब खाना खाया उन्होंने। स्कूल में पढ़े थे ना, सू माने अच्छा होता है। तो यानी ये बड़ा इंपॉर्टेंट नियम है। अब जरा यहाँ पर थोड़ा और एक नाम आया है, ई बराबर माइनस, सुनिए ध्यान से, एन को अंदर ले जाइए, एन फाइव बी, एक नया नाम यहाँ पर आएगा, कोई दिक्कत? जो एन फाइव बी है ना, वो क्या है, उसको कहते हैं flux linkage, flux linkage, flux ग्रंथियाँ शायद कहा गया, Hindi में फ्लक्स ग्रंथियाँ वर्ड है, फ्लक्स लिंकेज, फ्लक्स लिंक हो रहा ना उसमें, फ्लक्स लिंकेज। और इसकी भाई साहब ने एक यूनिट भी दे दी। देखिए फाई की यूनिट क्या होती है, वेबर, इसकी यूनिट दे दी टर्न, तो इसकी यूनिट होती है वेबर टर्न, वेबर टर्न। तो ये आपका पहला नियम है फैराडे का, जिसको न्यूमैन्स लॉ भी कहा जाता है, ठीक है, न्यूमैन्स उनके स्टूडेंट थे। अब लिखिए सेकंड लॉ, ये समझ में आ गया, नोट कर लिया ना। लिखिए सेकंड लॉ, फैराडे का सेकंड नियम, ब्रैकेट में दो Lentz Law, इसको लेंस का नियम भी कहते हैं, L E N Z, Lenz law. पहला नियम क्या कहता है कि किसी भी कॉइल से पास होने वाले मैग्नेटिक फ्लक्स में अगर चेंज हुआ तो उसमें एक ई एम एफ इंड्यूस हो जाएगा। जितना ज़्यादा फ्लक्स चेंज होगा उतना ज़्यादा ई एम एफ इंड्यूस होगा। दूसरा नियम कहता है कि फ्लक्स जिस कारण से चेंज होता है वो उस कारण को अपोज करता है, जिस कारण से वो क्रिएट होता है उस कारण को अपोज करता है। कहें, पापा कहें, किया क्या आपने, तो आपकी ड्यूटी थी, पढ़ाए तो कोनो एहसान कर दियो, ये तो आपकी ड्यूटी थी, <laughs> ये आपकी गलती नहीं है, ये पापा भी कहते होंगे पहले ना, तो, तो ये तो नेचर का नियम है, ठीक है। तो नंबर टू लिखिएगा, Lentz Law लिखिए, the direction of induced EMF, the direction of induced EMF और द करंट। चूंकि ईएमएफ है तो करंट होगा, क्यों? सुनिए ध्यान से, यहां पर एक बड़ी लफड़ा है। अगर इंड्यूस ईएमएफ है तो करंट होगी ही होगी। क्यों? मैग्नेट आया नॉर्थ पोल सामने, कॉइल में, कॉइल में कोई मैग्नेटिक फील्ड नहीं था, मैग्नेटिक लाइंस पास हुई, कॉइल इसको अपोज कैसे करेगा? करंट फ्लो करा करके। और जब तक पूरा सर्किट कंप्लीट नहीं होगा तब तक करंट फ्लो होगी नहीं। केवल इलेक्ट्रॉन उधर जाके मुंह, मुंह फुला के बैठ जाए, प्रोटॉन उधर चले जाएं, जैसे होता है ना कभी कभी काम दिया जाता है, तुम ये काम करो, हाँ जा रहे हैं जा रहे हैं जा रहे हैं, ए तुम कर लो, ए तुम कर लो, काम ही नहीं हुआ। तो यहाँ ऐसे नहीं चलेगा, करंट फ्लो होनी पड़ेगी, ठीक है। तो लिखिए the direction of induced EMF और the current in any circuit, in any circuit is such as, is such as, is such as to oppose the cause, to oppose the cause that produces it, to oppose the cause that produces it, that produces it. It is also known as Lentz law. वो तो अपने आप ने लिख ही लिया है, ठीक है। अच्छा देखिए, अब अभी हमने कहा कि भाई इंड्यूस ईएमएफ है, सर्किट में करंट फ्लो होगी, सर्किट ब्रेक कर दिया आपने तो क्या होगा? तो थोड़ी देर तक इंड्यूस करेंगे करंट फ्लो, थोड़ी देर तक। तो आप जब भाई देखिए मान लिया आप दस हज़ार उसमें इलेक्ट्रॉन्स हैं, वो सब चल दिए एक डायरेक्शन में, यानी करंट फ्लो होना शुरू हो गई। वो दस हज़ार इलेक्ट्रॉन जाके कॉइल में एक जगह इकट्ठा हो गए और यहाँ पर निगेटिव पॉजिटिव इकट्ठा हो गए, तो थोड़ी देर बाद करंट क्या हो जाएगी, बंद हो जाएगी, ठीक है। तो थोड़ी देर तक तो ये करंट फ्लो होगी, लेकिन जब मालूम हो जाएगा आगे पुल ब्रेक है, आगे हम जा नहीं पाएंगे, तो अपने आप भीड़ इकट्ठा हो जाएगी, तो करंट बंद हो जाएगी। तो ईएमएफ का मतलब ये नहीं होता है कि करंट फ्लो होगी, फ्लो होगी, यहाँ पर तो फ्लो होगी, लेकिन मान लिया अगर सर्किट ओपन है तो करंट फ्लो। अच्छा, आपने इंड्यूस्ड ईएमएफ की बात की, इंड्यूस्ड करंट की बात की, डायरेक्शन देने के लिए एक साइंटिस्ट थे, तुम मुझे नियम दो मैं तुम्हें डायरेक्शन दूंगा, कौन थे वो? फ्लेमिंग साहब। तो फ्लेमिंग ने इंड्यूस्ड करंट के लिए भी नियम दिया। तो लिखिए direction of induced current, direction of induced current के लिए नियम मैं समझा रहा हूं, लिखेंगे अपने आप। Direction of induced current, bracket में लीजिएगा Fleming's right hand rule, Fleming's right hand rule, Fleming's right hand rule. और ये अपने आप जान जाओगे अभी आप, अपने आप याद भी हो जाएगा आपको। सुनिए ध्यान से, फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल आपने पढ़ा है, किसके लिए था वो?
किसी भी करंट कैरिंग कंडक्टर को किसी भी मैग्नेटिक फील्ड में रखने पर उस पर फोर्स लगता है। तो फोर्स की डायरेक्शन देने के लिए उन्होंने लेफ्ट हैंड रूल दिया था, ये left hand rule F B I याद है ना, नहीं मालूम, एफ बी आई। अगर ये जो आपकी thumb, fore finger, middle finger, ring finger, नहीं वो ये तुम्हें इंडेक्स फिंगर दिखा, ये इंडेक्स फिंगर होती है, ये इंडेक्स फिंगर होती है, ये रिंग फिंगर होती है। ऐसा पिक्चरों में दिखाते हैं कि शादी तय होती तो ऐसे वाइफ इसमें वो, वो होता है, बाद में फेंक दे ये लो मरो जा करके, तो वो ये, ये, ये लिटिल फिंगर होती है। एफ बी आई था। अब जरा सुनिए, याद करिए, सुनिए ध्यान से, जिधर फोर्स लगेगा उधर ही तो मोशन होगा, जिधर फोर्स लगेगा उधर ही तो मोशन होगा। राइट हैंड खोल दीजिएगा, इधर क्या था फोर्स, इधर मोशन ऑफ द कंडक्टर, ये बी, ये बी, ये करंट, ये करंट हो गया। लेफ्ट हैंड रूल अगर आपको नहीं याद है, बोले लेफ्ट हैंड रूल याद हो तो, तो याद कर लो। लेफ्ट हैंड रूल में थंब क्या करता था, force, force acting on the conductor, तो ये मोशन ऑफ द कंडक्टर है। अगर भाई यहाँ कंडक्टर मूव करा तभी तो करंट फ्लो हो रही है, कंडक्टर बोले या मैग्नेट जो भी आप बोलो, ये फोर्स था ना, तो जिधर फोर्स लगेगा उधर ही कंडक्टर मूव करेगा, ये मोशन ऑफ द कंडक्टर है, ठीक। ये मैग्नेटिक फील्ड है, ये इंड्यूस करंट है, ये भी तो करंट थी ना, यहाँ ये मैग्नेटिक फील्ड, यहाँ ये मैग्नेटिक फील्ड, दोनों सेम, ये दोनों करंट सेम है। ये करंट वहाँ फ्लो हो रही थी, ये कौन सी करंट है, इंड्यूस करंट। ये अंगूठा क्या रिप्रेजेंट करता था, फोर्स, ये क्या रिप्रेजेंट करेगा, याद हो गया। तो अगर हम राइट हैंड के थंब, फोर फिंगर और मिडिल फिंगर को परपेंडिकुलर रखें, thumb motion of the conductor की तरफ हो, ये मैग्नेटिक फील्ड की तरफ हो, तो ये इंड्यूस करंट की को रिप्रेजेंट करती है, ठीक है, ये लिख लेंगे ना। अब देखिए इंड्यूस्ड करंट फ्लो होगी तो करंट फ्लो कराने के लिए कौन चलेगा, चार्ज चलेंगे, तो जो चार्ज चलेंगे उन चार्ज का नाम क्या होगा, इंड्यूस्ड चार्ज। तो अगला लिखिए induced current and induced charge, induced current and induced charge, induced current and induced charge. देखिए ध्यान से, अभी फैराडे का नियम आप पढ़ चुके हैं कि if a coil is having n number of turns और there is a magnetic change in the magnetic flux. तो हमने पढ़ा है कि जो इंड्यूस्ड ईएमएफ होता है कॉइल में, इंड्यूस्ड ईएमएफ वो कितना होता है, E is equal to minus N delta phi B upon delta T. Actually E होता क्या है, <clears throat> वोल्टेज होता है ना। ये क्या चीज है? ईएमएफ वोल्टेज तो है, पोटेंशियल तो है ये भाई। ईएमएफ की वजह से चार्ज चलना शुरू किए ना, तो चार्ज एक डायरेक्शन में किसकी वजह से चलते हैं? वोल्टेज की वजह से। तो ईएमएफ आपका वोल्टेज ही तो है आपका। तो अगर मैं इंड्यूस्ड करंट निकालूं, induced current, induced current I is equal to V upon R होता है ना, तो वी बोले तो ई अपान आर। अब यहां पर वैल्यू रख दो। अब वैल्यू माइनस नहीं रखेंगे, माइनस केवल क्या इंडिकेट करता है कि वो उसकी जो डायरेक्शन इंड्यूस करंट की होती है वो अपोज होती है। जब हम मैग्नेटिक फ्लक्स बढ़ाते हैं तो घटाने का प्रयास करता है, घटाते हैं तो क्यों? दो नियम थे, एक मेन नियम है इनर्शिया, इनर्शिया को फॉलो करता है। तो ये हो जाएगा N upon R into delta phi B upon delta T, तो ये इंड्यूस्ड करंट हो गई, ठीक है। अच्छा, करंट कितने टाइम तक फ्लो हुई है यहाँ पर? <clears throat> तो इस, इस, इस टाइम तक कुछ चार्ज मूव किया होगा ना, तो चार्ज मूव किया उसका नाम क्या रखा जाएगा? इंड्यूस्ड चार्ज। तो इंड्यूस्ड चार्ज के बारे में बात कर लेते हैं। इंड्यूस्ड, इंड्यूस्ड चार्ज क्यू बराबर क्या होता है? क्यू बराबर होता है आई डेल्टा टी। पर डेल्टा टी टाइम तक करंट फ्लो करा रहे हो ना, तो आई की वैल्यू क्या रखी है? N upon R into delta phi B upon delta T into delta T cancel हो जाएगा, तो क्यू बराबर क्या हो जाएगा? N upon R into <clears throat> delta phi B. तो ये आपका इंड्यूस्ड चार्ज हो गया। कंसेप्ट समझ में आ रहा नहीं आ रहा? मेन कंसेप्ट है यहाँ पर, <clears throat> ठीक है। तो ये कर लीजिएगा next in the next class.